तो आपको इस महीने के अंदर एसेस करना है अपने आप को और प्लान करना है। अब ये आप कैसे कर सकते हैं? अब आपको प्लान करना है कि आपको कितना टाइम किसको देना है। CLAT is about holistic development. You have to strengthen your weaknesses as well as your strengths. आपका लॉन्ग टर्म गोल तो है एनएलयू तक जाना, अब उसके लिए आपको बहुत सारे शॉर्ट टर्म गोल बनाने पड़ेंगे। वो शॉर्ट टर्म गोल वेरी करेंगे month wise, week wise and day wise. Hello my dear students, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं last four month strategy for CLAT. बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो कंफ्यूज्ड होंगे कि कैसे प्रिपेयर करें, चार महीने ही तो बचे हैं। सबसे पहले ये डर अपने दिमाग से निकाल दो, क्योंकि चार महीने का मतलब है 120 दिन, which are good enough to clear this exam. So let's learn कि कैसे क्या करना है, क्या अप्रोच होनी चाहिए चार महीने में, क्या-क्या टॉपिक्स करने हैं, कैसे मॉक टेस्ट करना है, right. So let's get started. सबसे पहले जो ये चार महीने हैं ये बहुत क्रिटिकल है। आपको इस टाइम पर एक फोकस्ड और स्ट्रैटेजिक अप्रोच की जरूरत है कि आप लोग कैसे प्रिपेयर करेंगे। और आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि मंथ वाइज, वीक वाइज और डे वाइज कैसे आपको प्लान करना है कि आप अपनी परफॉर्मेंस को मैक्सिमाइज कर सके क्लैट क्लियर करने के लिए और अपने फेवरेट एनएलयूज तक जा सके। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं मंथ वन की स्ट्रैटेजी, राइट। तो आपको इस महीने के अंदर एसेस करना है अपने आप को और प्लान करना है। अब ये आप कैसे कर सकते हैं? आप मॉक टेस्ट उठाइए और मॉक टेस्ट दीजिए। आप मॉक टेस्ट देने के लिए मैं क्यों बोल रही हूं, क्योंकि आप फेमिलियराइज हो जाएंगे एग्जाम पैटर्न से, टाइप्स ऑफ क्वेश्चन से। उसके बाद अपने आप को इवैल्यूएट कीजिए और देखिए कि आप लोग कहाँ स्टैंड करते हैं। आप अपनी स्ट्रेंथ्स को पहचानिए, अपनी वीकनेस को पहचानिए। अब आपने after identifying your strengths and weaknesses, अब आपको प्लान करना है कि आपको कितना टाइम किसको देना है। CLAT is about holistic development. You have to strengthen your weaknesses as well as your strengths, right? So you need to divide your time accordingly ताकि आप अपनी परफॉर्मेंस को और अच्छा कर सकें। अब आपको एक स्टडी प्लान चाहिए। स्टडी प्लान आपको सिर्फ एक मंथ का नहीं चाहिए, आपको वीक वाइज और डे वाइज भी डिस्ट्रीब्यूट करना है। जैसे मैंने इस इस वीक प्लान कर लिया है कि इस हफ्ते मैं ग्रामर करूंगी इंग्लिश में और वोकैबुलरी देखूंगी, राइट। मैथ्स के अंदर मैं अर्थमेटिक करने वाली हूँ। ये तो आपका हफ्ते का प्लान है, आपका डे वाइज प्लान क्या है, राइट, वो भी तो आपको देखना है। तो रोज रात को एक बार सोने से पहले आप अपने शॉर्ट टर्म गोल लिखिए। आपका लॉन्ग टर्म गोल तो है एनएलयू तक जाना, अब उसके लिए आपको बहुत सारे शॉर्ट टर्म गोल बनाने पड़ेंगे।
वो शॉर्ट टर्म गोल वेरी करेंगे month wise, week wise and day wise, right. अब आपने वीक वाइज तो बना लिया है, अब आपको डे वाइज भी बनाना है कि कल मैं सुबह उठकर सबसे पहले दो घंटे न्यूज़पेपर पढ़ूंगी, वोकैबुलरी लिखूंगी, जो भी टफ वर्ड्स हैं वो लिखने वाली हूं अपनी डायरी में या फिर फ्लैश कार्ड पे, और उसको रिव्यू करूंगी। उसके बाद अब मैं दो स्लॉट लगाऊंगी, पहले स्लॉट इंग्लिश का, दूसरा स्लॉट लीगल का। एक घंटे में क्लास देखूंगी, आधा घंटा मैं डीपीपी सॉल्व करूंगी, उसके बाद मैं एनालाइज करूंगी। ऐसे ही मैं लीगल का करने वाली हूँ, राइट। अब आपने ये प्लान कर लिया है अच्छे से, और रोज रात को सोने से पहले टिक कर कर सोइए कि भाई मेरा ये काम हो गया है, ये हो गया है, जो नहीं हुआ है उसको नेक्स्ट डे कीजिए, right. This is the time for you to divide your time into your preparation, your goals अच्छे तरीके से। सभी सब्जेक्ट्स को एक स्पेसिफिक टाइम दीजिए। जैसे आपने देख लिया है कि इस हफ्ते मुझे क्या करना है, मुझे इंग्लिश करनी है, लीगल करनी है, जीके करनी है, लॉजिकल करनी है, मुझे मैथ्स और लॉजिकल प्रैक्टिस करना है। अब आप इसी हिसाब से प्लान कीजिए अच्छे से। इसके अलावा अब आपको रिसोर्सेज पर फोकस करना है। All those students who have joined our classes, आप क्लासेस देखिए, उसके बाद डीपीपी सॉल्व कीजिए, रिव्यू करें और अपनी बुक से प्रैक्टिस करें बहुत ज्यादा, ताकि आप फेमिलियराइज कर सके अपने आप को पैटर्न से और टाइप्स ऑफ क्वेश्चन से। आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स भी देने हैं और प्रैक्टिस करनी है बहुत ज्यादा, राइट। अब इस महीने में आपको आपके बेसिक कंसेप्ट पर फोकस करना है, आपको अपनी फाउंडेशन बिल्ड करनी है हर सब्जेक्ट की, ताकि आप अच्छा कर सके अपने एग्जाम में, राइट। नेक्स्ट थिंग, अब बात करते हैं सेकंड मंथ की स्ट्रैटेजी की। अब यहां पर आपको एक इंटेंसिव स्टडी और प्रैक्टिस करनी है। आपको सभी टाइम, सभी सब्जेक्ट्स को अच्छे से टाइम एलोकेट करना है। इंग्लिश के अंदर आपके पास ग्रामर, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन और वोकैबुलरी आती है, तो इन तीनों पोर्शंस के सभी बेसिक्स अच्छे से कवर करें कि क्या रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में होता है, क्या चीजें आपको ध्यान में रखनी है, क्या ग्राउंड्स ऑफ एलिमिनेशन होने चाहिए, टाइप्स ऑफ क्वेश्चन क्या है, टोन क्या है, राइट, फिगर्स ऑफ स्पीच क्या है, ग्रामर से क्या-क्या पूछा जा रहा है, मॉडिफायर्स क्या है, राइट। ये सभी चीजें अच्छे से कवर कीजिए। ऐसे ही जनरल नॉलेज के अंदर न्यूज़पेपर पढ़िए, जो भी आपके पास ऐसे इवेंट्स हैं जिनकी नेशनल और इंटरनेशनल सिग्निफिकेंस है उनको अच्छे से कवर कीजिए। करंट अफेयर्स की मैगजीन्स पढ़िए और क्लासेस देखिए। ऐसे ही लीगल एप्टीट्यूड के अंदर आप लीगल प्रिंसिपल्स को देखिए, लैंडमार्क केसेस को अच्छे से पढ़िए और रिवाइज कीजिए, लीगल रीजनिंग पर फोकस कीजिए। ऐसे ही लॉजिकल रीजनिंग के अंदर आप एनालिटिकल रीजनिंग, पजल्स को सॉल्व कीजिए, राइट। मैथमेटिक्स के अंदर बेसिक अर्थमेटिक, एल्जेब्रा और डीआई के क्वेश्चंस अच्छे से सॉल्व कीजिए। आप जितने क्वेश्चन सॉल्व करेंगे उतनी ज्यादा आपकी Preparation स्ट्रेंथन होगी, राइट। अब आगे डिस्कस करते हैं। अब आपने पढ़ तो लिया है, अपने बेसिक्स पर काम कर लिया है, फाउंडेशन देख ली है, अब चेक भी तो करना है कि कितनी प्रोग्रेस की है। इसके लिए आप मॉक टेस्ट लगाइए। अभी आप हफ्ते में एक मॉक टेस्ट लगाइए, मतलब महीने में चार, राइट, क्योंकि mock test are performance indicators. इससे आपको पता चलेगा कि आपने कितनी Preparation कर ली है, कितनी और मेहनत की आपको जरूरत है। अब मॉक टेस्ट लगाने के बाद आप अच्छे से रिवाइज करें। रिवाइज करने के बाद देखिए कि भाई कहाँ कमी रह गई थी। आपको रिवाइज करने का और एनालाइज करने का मतलब ये नहीं है सिर्फ आपको ये देखना है कि ये गलत है, ये ठीक है, चलो ऐसे नहीं। You have to analyse it properly कि क्या गलती है, कहां पर आपने मिस्टेक की है। आप लोगों को ये देखना है कि गलती क्यों हुई है, क्या ऐसी चीज है जो आपको नहीं समझ में आई, राइट। अगर कोई कंसेप्ट से रिलेटेड है तो उसको रिवाइज कीजिए, फैक्ट से रिलेटेड है तो उसको वापस जाकर देखिए, राइट। तो आपको इन सभी चीजों पर फोकस करना है और मॉक टेस्ट आपको हेल्प करेगा टाइमली प्रैक्टिस के लिए और वो प्रेशर समझने के लिए, राइट। इसके अलावा अब आपको आगे क्या करना है, अब आ गया है आपका मंथ थ्री। अब इसमें आपको फोकस करना है रिवीजन पर और एडवांस्ड प्रैक्टिस पर। अभी आपने क्वेश्चन सॉल्व किए, मॉक टेस्ट दिए हैं, अब आप सॉल्व कीजिए tough questions, complex questions, HOTS जो बहुत टफ है, जो शायद बहुत मुश्किल हो सकते हैं एग्जाम में सॉल्व करना। प्रीवियस ईयर पेपर उठाइए। और अब आप लोगों ने मॉक टेस्ट देना सीख लिया है, अब आपको फोकस करना है अपनी स्पीड और एक्यूरेसी को इंप्रूव करने में। ऐसा ना हो कि टाइम के वजह से आपकी एक्यूरेसी चली गई है। No, you have to create that balance between speed and accuracy, very very important. अब अभी तक तो हम डिस्कस कर रहे थे कि भाई क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए फॉर द एग्जाम। अब हम बात करेंगे स्ट्रैटेजी ड्यूरिंग द एग्जाम, क्योंकि ये भी बहुत जरूरी है। अब आपने, आप मॉक टेस्ट कर रहे हैं, राइट, आपके पास पेपर आ गया है, क्वेश्चन पेपर आ गया है। सबसे पहले टेक अ पॉज, शांति, ठीक है, दो तीन मिनट आप स्कैन करो पेपर को, आप क्वेश्चंस पढ़ो, राइट। अब क्वेश्चंस पढ़ने का मतलब ये नहीं है पूरे पूरे पढ़ने हैं, नहीं, दो दो लाइंस देखी, स्कैन कर लिया, आपको पता चल जाएगा कि भाई हाँ मैंने इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन के अंदर मैंने सभी तरह के पैसेजेस कर लिए, हिस्ट्री के कर लिए हैं, मैंने सोसाइटी के कर लिए हैं, आर्ट और लिटरेचर के कर लिए हैं, मैंने साइंस टेक के कर लिए हैं, मैंने इसके अलावा जो भी टॉपिक्स आ रहे हैं, माइथोलॉजी, करंट अफेयर्स, मेरे को अच्छे से आता है। अब आपको प्रायोरिटाइज करना है कि आपको कौन से क्वेश्चन पहले करने हैं। देखिए पेपर दो घंटे का है, 120 मिनट, और 120 मिनट में 120 क्वेश्चन है, और 120 क्वेश्चन कितने मार्क्स के हैं? 120 मार्क्स के ही हैं। तो एक क्वेश्चन एक नंबर का है, राइट। सब के सेम सेम वेटेज है सभी क्वेश्चंस की। तो ऐसा ना हो कि आप किसी एक क्वेश्चन पर अटक गए हो, आपने वहां पर 10 मिनट खो दिए हैं और उन 10 मिनट वो ऐसे 10 मिनट है जिसमें आप इजी क्वेश्चन कर सकते थे, राइट। तो आपके यहाँ पर मार्क्स गिर जाएंगे और मार्क्स गए, रैंक गई और एनएलयू भी, right. So you have to focus on this portion pretty well, right. आपको ये स्ट्रैटेजी आपको अच्छे से प्रायोरिटाइज करना सीखना है कि आपको पहले कौन से क्वेश्चन करने हैं, आपको कितना टाइम एलोकेट करना है किस पोर्शन को। अगर आपको लगता है कि भाई मेरा इंग्लिश और जीके स्ट्रांग है तो आप उसको कम टाइम में भी कर सकते हैं, तो आप उसको कम टाइम एलोकेट। अब आपको पता है कि आपका मैथ्स बहुत टफ है तो आप मैथ्स को थोड़ा सा ज्यादा टाइम दो ताकि वो आप अच्छे से कर सको, right. Prioritization is very very important during your exam. अब ऐसे क्वेश्चंस होने वाले हैं जो बहुत टफ है, जो नहीं समझ में आ रहे हैं, ट्रिकी है, उनको छोड़ दो, उनको लास्ट में देखना। सबसे पहले अटेम्प्ट करो उन सभी क्वेश्चंस को जो इजी है, राइट। अब नेक्स्ट चीज इंपॉर्टेंट, अपने आप को टेस्ट करते रहो। पहले और दूसरे महीने में आप हफ्ते में एक मॉक टेस्ट कर रहे थे, अब उसको बढ़ाओ, अब हफ्ते में दो मॉक टेस्ट करो और उसको अच्छे से एनालाइज करो। Everyone, it is very very important to understand कि CLAT is an exam which test you know your patience. इसके अंदर आपको इंटेंसिव रीडिंग की हैबिट होनी चाहिए और आप अभी क्लास ट्वेल्थ के ही स्टूडेंट हैं, राइट। तो आपको वो हैबिट बिल्ड करनी है, वो इंटेंसिव रीडिंग के लिए you need that stamina, right, वो आपको बिल्ड करना है, आपको वो सिटिंग की हैबिट हो जानी चाहिए। इसके अलावा बच्चों को एंजाइटी, स्ट्रेस होता है, आपको वो सब भी सीखना है, आप उसको कैसे हैंडल करोगे, क्योंकि कई बार ऐसे होता है बहुत अच्छे स्टूडेंट्स होते हैं जो मॉक टेस्ट में बड़ा अच्छा कर रहे होते हैं, लेकिन शायद एग्जाम में इतना अच्छा नहीं कर पाते क्योंकि they get very very anxious, right. So handling stress during the exam, handling anxiety during the exam is also an art and you have to become an artist here, okay. अब बात करते हैं, मॉक टेस्ट कर लिए हैं, अब आपको आइडेंटिफाई करना है दोबारा कि क्या चीजों में कमी रह गई है, right. Now you have to create that balance between learning new things and revising the older ones, okay. तो इस पर अच्छे से फोकस करो। जो भी चीज आपको ऐसी लगती है बड़ा टफ क्वेश्चन है, बहुत प्रॉब्लम आ रही है, उसके लिए फीडबैक लीजिए अपने फ्रेंड से या अपने मेंटर्स से। We are always there, you can ask us whatever questions that you have, right. आप स्टडी ग्रुप्स भी ज्वाइन कर सकते हो और हेल्प ले सकते हो अपने फ्रेंड्स, टीचर्स सभी से, so that you can improve, right, and strengthen your preparation. अब आगे आपको क्या करना है, अब आता है आखिरी महीना, द फोर्थ मंथ, इसमें आपकी फाइनल Preparation होगी। अब आपको रिवाइज करना है, ठीक है। जितने भी की कंसेप्ट्स हैं, फॉर्मूलाज हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, वो सभी रिवाइज कीजिए और प्रैक्टिस कीजिए। अवॉइड करें नई चीज सीखने में इस महीने के अंदर। आपको फोकस करना है जो भी आपने पढ़ा है ना उसको स्ट्रॉन्ग बना लो, राइट। अब और मॉक टेस्ट दो अच्छे तरीके से, राइट। मॉक टेस्ट देने के बाद एनालाइज करो अपनी परफॉर्मेंस को, जो वो लास्ट मिनट एडजस्टमेंट होती है ना उन पर फोकस करो। बेटा एक और चीज बहुत इंपॉर्टेंट, CLAT में ना सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई नहीं, आपका एक रूटीन जो होता है ना वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। आपको एक हेल्दी रूटीन बनाकर चलना है। बैलेंस डाइट करो, ठीक है, बैलेंस डाइट खाओ, उसके बाद एक्सरसाइज रोज करो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और बहुत सारे ना ऐसे बच्चे होते हैं उनको लगता है कि भाई चार से पांच घंटे की नींद ठीक है, इससे ज्यादा नहीं सोना चाहिए, और उनको गिल्टी फील होता है सोने के लिए। Please try to understand that your body needs six to seven hours of sleep, okay. So sleep अच्छे से, शांति से, राइट। और बहुत सारे बच्चों को ऐसा लगता है कि रात को ही पढ़ाई होगी। बेटे जो रात का टाइम होता है ना उसके अंदर your body you know needs time to replenish everything, right. और it the studies have also proven कि जो बच्चा दिन में पढ़ रहा है ना उसकी शायद यू नो एफिशिएंसी बहुत ज्यादा है, because your body needs time to replenish you know the resources and everything, right. So रात को अच्छे से सो, सात से आठ घंटे की नींद लो और फिर उसके बाद सुबह जल्दी उठकर प्रिपेयर करना शुरू हो जाओ, राइट। अब बैलेंस डाइट भी है, एक्सरसाइज भी है और स्ट्रेस और एंजाइटी को मैनेज करना भी सीखना है। इसके लिए आप रिलैक्सेशन टेक्निक्स की हेल्प लीजिए, आप मेडिटेशन कर सकते हैं, योगा कर सकते हैं, right. These things are going to help you a lot to tackle anxiety and stress. अब बात करते हैं एग्जाम स्ट्रैटेजी की। अब आपको पता है अच्छे से किस तरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं, कैसे क्या हैंडल करना है, राइट। नाउ आपका एडमिट कार्ड भी आ गया है, अब आपको प्लान करना है your approach for the exam day. अब आपको देखना है कि भाई कितनी दूर सेंटर है, कितनी जल्दी पहुंचना है, क्या-क्या चीजें आपको लेकर जानी है, right. So you have to you know manage all these things. एक और चीज, आपका पेपर कितने से कितने बजे है? दो से चार बजे के बीच में। तो आप इस हिसाब से अपने आप को यू नो अपना डे प्लान करो कि दो से चार बजे के बीच आपको नींद ना आए, राइट, क्योंकि आपको बहुत एक्टिव रहना है उस टाइम पर। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो लास्ट के महीने में ना एंजाइटी की वजह से रात को सो नहीं पाते हैं, सुबह सोते हैं सात से आठ बजे, फिर उठते हैं आराम से बारह एक बजे तक। बेटे अगर आप ऐसे प्लान करोगे तो नहीं हो पाएगा, right. So plan your day accordingly. अब बात करते हैं फाइनल वीक की। अब आपको सिर्फ रिवीजन करनी है, क्रैमिंग मत करो, right. Ensure that you are mentally and physically prepared, right. No stress, no anxiety, balance diet लो, अच्छे से सो और अच्छे से प्रिपेयर करो, राइट। अब बात करते हैं कुछ एडिशनल टिप्स की। एडिशनल टिप्स होने वाली हैं, आपको अपडेटेड रहना है करंट अफेयर्स से और लीगल डेवलपमेंट से, जो भी चीजें आसपास हो रही हैं अपने आप को फेमिलियराइज करो पैटर्न से, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस करने की कोशिश करो और रिव्यू करो। Reviewing is very very important, analysing yourself is very very important, identification of weak areas and thus devoting a major chunk of your time to those weak areas is also necessary. आप मॉक टेस्ट रिव्यू करना है, उसके बाद अपनी जो भी मिस्टेक्स हैं उनसे सीखना है ताकि वो मिस्टेक्स बार-बार ना हो सके। Last and the most important thing everyone, stay positive and confident that you can clear this exam because you will with your hard work and dedication, right? So stay consistent, keep learning. Good luck with your CLAT UG preparation. See you soon. Thank you for watching this video.